नमस्कार他們 आज मैं फिर आपके सामने अपराद की एक और घटना लेकर आया हूं आज के अपराद की घटना भी हाल यह है बिल्कुल हाल फिरहाल कि ए आज की घटना का प्रदेश है राजस्थान राजस्थान का शहर जैपूर और जैपूर शहर का थाना रेनवाल रेनवाल थाने पर 20 नौमबर 2024 को सुबह करीब शाड़े आठ बजे कुछ लोग पहुँचे और थाना ध्यक्ष को बताया कि साब थाना छेत्र के अंतरगत पढ़ने वाले गाउं बेरंपुर में जो आदमी साथ में था उसने कहा सा मेरा चार साल का बेटा था दीख्षान्थ वो अपनी मा के साथ खाना खाकर रात में सोया था सुबह साथे छे बजे जब उस बच्चे की यानि दीख्षान्थ की दादी उसे दूद पिलाने के लिए उसके कमरे में गई तो मा उसकी काम पर जा चुकी थी और दादी ने जब उसे दूद पिलाने के लिए उठाने की कोशिश की तो वो निढ़ाल पड़ा हुआ था शोर मचाया मैं भी घर में था भाग के गया बच्चे को गोज में उठाया भाग कर हॉस्पिटल ले गया लेकिन हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने बच्चे को मृत घोशित कर दिया वहां से लोटने के बाद मैंने अपनी पत्नी सरिता कुमारी से पूछा कि रात में ऐसा क्या हुआ था कि सवेरे ये बच्चा मृत मिला उसने साफ मना कर दिया कि खाना खाके सोया था मैं भी सो गई थी मुझे नहीं पता कि क्या हुआ होगा लेकिन मुकेश चौधरी ने थाना देश को बताया कि मुझे हर हाल में अपनी पत्नी यानि उस मृतक बच्चे की माँ पर ही शक है कुछ न कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वज़े से उस बच्चे की मृत्य हुई है पुलिस ने भी उसकी हत्या का मामला दरज कर लिया और हत्या का मामला दरज करने के बाद उससने पूस्ताच शुरू की और वो उसकी पत्नी से ही पूछी गई जिसका नाम सरिता था सरिता से पूछतांच करते समय पुलिस ने जब पूछा कि बच्चे को क्या हुआ था और उसे कौन सी दवा दी थी इस तरह की बातें पूछते पूछते जब वो सवालों के जवाब नहीं दे पा रही थी या नहीं दे रही थी जान बूचकर तब अचानब उसने कहा किसा तुमने बच्चे को क्यों मार दिया तो उसने कहा कि मैं बच्चे को अपने साथ रखना चाहती थी या रखना चाहती हूँ वो मेरे पास भी सोने को तयार नहीं होता वो अपने दादा दादी के पास ही सोने को तयार होता है मैं भी हाल अपने पीहर गई थी मैं चाहती थी क अपने बच्चे को अपने साथ अपने पीहर ले जाओं लेकिन वो जाने को तयार नहीं हुआ उसका लगाओ अपने दादा दादी और अपने पिता से जादा हो गया था मैं इस बात को सहन नहीं कर पा रही थी मुझे ये लगने लगा कि अगर ये मेरे साथ नहीं रहता या मेरे साथ नहीं चलता या मेरे साथ रहने को तैयार नहीं है तो मैं किसी के साथ इसे नहीं रहने दूँगी और उस रात को भी यही हुआ नो बजे मैं उसे बड़ी मुश्किल से मोबाइल पर वीडियो दिखाने के बहाने या दिखाकर मैं उसे उसकी दादी के पास से ले आई थी वो किसी तरह आने को तयार नहीं था और जैसे ही वो बिस्तर पर पहुँचा मैंने उसका गला दबा कर मार दिया पुलिस भी हक्की बक्की जैसे मैंने बताया और फिर शब को पंचायत नामा करके पोस्माटम के लिए भीजा गया कि इसकी बात में कितना दम है क्योंकि जाहिरा ताओर पर शरीर पर उसके चोट के निशान नहीं थे बच्चे के बेरहाल शाम तक पोस्माटम की रिपोर्ट आ गई और पोस्माटम की रिपोर्ट में वही आया cause of death due to strangulation जगा जगा उसके उंगलियों के और हाथ के दबाव के निशान उसके गरधन पर यानि नीलगू निशान उसके गरधन पर पाए गए तो ये बात तैंग हो गई कि मानी ही उस बच्चे को मारा था बहुत रिमोट में ये गाउं था बीरमपूर मुडियागर जी एसेस के सामने से कच्चा रास्ता बीरमपूर के लिए जाता है और जब पुलिस वहाँ पर पहुची और उसने बाहर ही पूछा कि वो कौन सी जगह है वो मुकेश का घर कौन सा है तो गाउंवालों ने यही पूछा कि वही घर न जिसमें बच्चे को उसकी मानी मार दिया है गाउंवालों में बड़ा रोश था गाउंवाले पुलिस से भी यही कह रहे थे कि इस लकी ने इस महिला ने गाउं का नाम बदनाम किया है इसे कड़ी से कड़ी सजा मिलने चाहिए इसने अपने ही बेटे को मार दिया गाउं वालों से डेटेल पूछने पर पता लगा कि गाउं का रहने वाला मुकेश चौधरी जिसकी उम्र करी 35 साल है उसकी शादी 2019 में वारांसी की रहने वाली सरिता कुमारी के साथ हुई थी लड़की के परिवार को एक लाख रुपए देकर कोर्ट मेरिज की गई थी और दीक्षान्थ का जन्व फरवरी 2020 में हुआ था मुकेश ने बताया कि शादी के तीन साल तक तो सरिता का ब्यवहार परिवार और उसके प्रती बहुत अच्छा था लेकिन पिछले एक साल से वो आए दिन घर पर जगड़ा करती थी वो बार बार अपने घर बनारस जाने की जिर्द करती थी मुकेश ने आगे बताया कि पिछले तीन सालों में वो साल में एक आथ बार कभी अपने बीहर बनारस जाती थी लेकिन इस साल यानी बीते साल वो एक साल में चार बार बनारस गई और हर बार वो एक महीने से ज़्यादा अपने घर पर रही थी अभी नौ नौमबर को सरिता के पिता नंदलाल उसे लेने आये थे उसमें पूरा दिन सरिता ने देखशांत को अपने साथ पीहर ले जाने के लिए बहुत कोशिश की लेकिन वो किसी कीमत पर अपनी मा के साथ जाने को राजी नहीं हुआ वो अपनी बाबा और दादी से चिपका रहा रोता रहा कि मैं इनको छोड़ कर नहीं जाऊंगा और फिर नौ तारीक की गई हुई वो सत्रह तारीक को वापस आई लिकिन आते ही उसका बिवहार एक दम बदल गया उसने घर का कोई काम नहीं किया अपनी सास मोहिनी से मोहिनी देवी से बात तक नहीं की अपने ससूर से बात नहीं की और पती से सिर्फ उसके पूछी गई बातों का जवाब दिया अपनी तरफ से कोई बात उसने नहीं की घरवाले ये भी बताते हैं कि 18 नमंबर को मुकेश चौधरी के परिवार में ही एक पारेवारी सदस्य के यहां शादी थी और भात भरने का कारेक्रम था उस कारेक्रम में जाने से भी सरिता ने मना कर दिया था पूरा परिवार भात के कारेक्रम में गया था सरिता के सास ससुल दीक्षांद को साथ लेकर उस कारेक्रम में शामिल हुए थे लेकिन सरिता उस कारेक्रम में नहीं गई थी मुकेश बताते हैं कि दीक्षांद दादा दादी से उसका बहुत लगाव था वो दिन भर उनी के पास रहता था घटना वाले दिन जब ये बताया गया कि 17 तारीक को आप वापस आई तो उस समय तक दीक्षांत अपने दादी के पास ही रात में सोता था दादा आया दादी के पास लेकिन आते ही उसने रात में उसे डाद डपट कर अपने साथ सुलाया हलांकि बीच में वो उठकर फिर दादा दादी के पास भाग गया था उसे फिर बुला कर ले आई तो 17, 18 और 19 वो तीनों दिन उसने कोशिश की कि वो बच्चे को अपने साथ ही ही सुलाया उसे दादा दादी के पास जाने पर उसे सक्त एतराज होने लगा था दिन भर की बात बताते हुए मुकेश ने बताया कि वो मंडा गाओं में एक फैक्ट्री में काम करता है मंगलवार यानि 19 नौंबर की सुबह वो अपनी ड्यूटी पर गया था उस दिन शाम को साथे साथ बजे तक दीक्षांत अपने दादा दादी के साथ ही खेल रहा था करीब साथे साथ बजे सरिता दीक्षांत को लेने के लिए दादी के पास गई लेकिन दीक्षांत ने मना कर दिया दादी बताती हैं कि उसके मना करने पर वो बहुत जुझलाई भी और चिलाई भी लेकिन उसको फिर मोबाईल में एक वीडियो गेम दिखाया और फिर उसी लालच में दीकशांत उसके पीछे पीछे अपनी मा के साथ चला गया मकान के अंदर की तरफ अलग से एक कमरा बना हुआ है जिसमें दीकशांत अपने माबाप के साथ रहता था सरिता बच्चे को लेकर कमरे में आई और दरवाजा बंद कर लिया आम तोर पर दीकशांत मैंने बताया अपने दादा दाजी के साथ रह रहा था लेकिन पिछले तीन दिनों से जिद करके कोई न कोई बहाना बनाकर सरिता उसे अपने पास अपने साथ लेकर सोती थी मुकेश ने बताया कि कोई रात दस बजे वो फैक्ट्री से घर लोटा खाना खाकर कमरे में पहुँचा तो दीकशांत उसे सोता हुआ नजर आया उसको एक चदर उड़ा रखी थी सरिता ने सरिता से पूछा गया कि दीकशांत सो गया तो इतनी जल्दी आज कैसे सो गया सरिता ने जवाब दिया कि उसने जल्दी खाना खा लिया था जल्दी नींड आ गई फिर उसने बताया कि रात करीब नो बजे ही ऐसा लगता है कि सरिता ने उसका गला घोट करमा डाला था चुकि ये बाद बाद में पोस्ट माटम रिपोर्ट से भी कनफर्म हुई लेकिन जब उसने पूछा खाना खाया दस साड़े दस बजे सोया उस समय सरिता भी उस बच्चे के साथ ही सोती रही पूरी रात वो उसे अपने मृत बच्चे के साथ ही सोई और इस बात की भनक बिल्कुल भी मुकेश को नहीं लग पाई कि उसके बच्चे की मौत हो चुकी है रात में ही सरिता ने अपने पती मुकेश का मोबाईल निकाल कर उसमें अपनी और अपने बच्चे की सारी फोटो डिलीट कर दें अपनी भी मोबाईल से उसने दीकशांत और उसके पिता की सारी फोटो डिलीट कर दी सुबह छे बजे जब उठा मुकेश तो उसने देखा कि सरिता खेतों का काम करने के लिए चली गई है आम तोर पर दीक्षान्त सुबह पांच बजे उठ जाता है लेकिन उस दिन साढ़े छे बजे जब दीक्षान्त की दादी उसे दूद पिलाने के लिए दूद लेकर उसके कमरे में गई और उसने उसे उठाने की कोशिश की तो वो निढ़ाल पड़ा हुआ था दादी ने जोर जोर से शोर मचाना शुरू किया मुकेश भी भाग कर आया क्योंकि वो घर में मौजूद था और उसको लेकर गोद में लेकर पैदल ही पास के एस्पताल में पहुँचा जहां डॉक्टर्स ने उसे मृत घोशित कर दिया उसके बाद वो लाश लेकर सीधे फिर घर आया चाचा चाची सब वहाँ इकठा हो गए थे चाचा बताते हैं कि वापस आते ही उसने सरिता से ये पूछा कि बच्चा रात को तुम्हारे साथ सोया था तो उसके साथ क्या हो गया कौम सी दवा तुम ने खिलाई या खाने में क्या खिलाया कि वो रात में ही उसकी मृत्य हो गई हरी प्रसाद ने ही फोन से थाने को सूचना भी दी थी और हरी प्रसाद ही अपने भतीजे मुकेश के साथ थाने पर भी गया था और उसने जिद करके शब का पोस्माटम भी कराया था रेनवाल के C.I. सुरेंद्र कुमार बताते हैं कि पती मुकेश ने महिला पर शक जताते हुए बच्चे की हत्या की ये तहरीर दी थी जिस पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया था और उसके कनफेशन के बाद उसे गिरफतार भी कर लिया गया और उसके कनफेशन का करोबरेशन उसके पोस्माटम रिपोर्ट से भी हो गया बार बार वो यही कहती थी कि जब भी मैं पीहर जाती थी ये कभी मेरे साथ जाने को तयार नहीं होता था सरिता ने उस दिन की बारे में बताया कि जब मैं वहां से लोट कर आई तो मेरे सास ससूर और मेरे पती मुझसे ठीक से बात नहीं कर रहे थे क्योंकि मैं उनकी मर्जी के खिलाफ अपने पीहर गई थी उसने कहा मैंने खाना भी नहीं खाया था और मैं मानसिक रूप से परेशान थी हलाकि मानसिक रूप से परेशान होना या मानसिक रूप से विच्छिप्त होना दोनों अलग-अलग बाते हैं और उसने कहा कि मैं परिशान थी और इसी लिए उसने ये कदम उठा लिया वो नहीं चाहता उसका ये कहना है कि मैं नहीं चाहती थी कि मेरा बेटा अपने पिता के पास रहे मैं चाहती थी कि वो हमेशा मेरे पास ही रहे और अगर वो उसके पास नहीं रहेगा वो अपने बच्चे को उसके बाप के पास भी नहीं रहने देगी और इसी कारण से उसने अपनी बच्चे का मर्डर कर दिया उसको मार डाला मुकेश ये कहते हैं कि ये बात सही है कि लगभग एक साल से सरिता के वेवहार में बदलाव आया था इस साल वो बार बार पीहर जाती थी और हर बार वो एक आद महींने रुक कर आती थी اور मुझे ऐसा लगता था कि ये पीहर वानों के साथ मिल कर कोई प्लान बना रही है हमारे पास थी बच्चा भी हो गया था हो सकता है उसके दिमाग में दूसरी शादी करने और वापस अपने पीहर जाने की बात दिमाग में रही हो पुलिस का भी यही मानना था ति वो दूसरी शादी आलग जीवन बिताने के लिए वो दीक्षांत को अपने साथ ले जाना चा बाद से परेशान होकर और ये सोच कर कि जब ये मेरे साथ नहीं रहेगा तो मैं इसे किसी और के साथ नहीं रहने देंगी और बच्चे की निर्मम हत्या कर दें आज की घटना देखे आज एक निश्ठुर और निर्मम मा ने अपने ही चार साल के बच्चे की हत्या कर दी बहुत ही खराब बड़ी दर्दनाग ये घटना है सुनके ही सिहरन होने लगती है कि कौन मा ऐसा कर सकती है दो ही चीजें समझ में आती हैं कि या तो वो जो पुलिस ने निश्कर्ष निकाले थे कि या तो वो मानसिक रूप से विच्षिप्त है या फिर कोई तातकाली कारण ऐसा रहा हो कि उसने बच्चे से दूरी बच्चे से दूरी बनाने का निरने ले लिया हो अच्छा मानसिक रूप से विच्छित महिला लड़की के बारे में जो मैंने अपने पूरी सर्विस के दर्म्यान देखा है तो मेरा ये मानना है कि मानसिक रूप से विच्छित महिलाओं के मात्रित्व प्रेम से मातित्य प्रेम में सामान्य महिलाओं के मातित्य प्रेम से कई गुना अधिक प्रेम जलगता है जो मांसिक रूप से विक्षित महिलाएं हैं उनका अपने शिशु के प्रति जो प्रेम है वो सामान्य महिलाओं से कहीं अधिक जादा होता है और वो मतलब मजाल नहीं है कि आप उसके सीने पे लगे हुए उसके छोटे बच्चे को आप छीन सकें उसे छू सकें या उसे हसी मजात में ही मांगने की कोशिश कर सकें वो हमेशा सीने से लगा कर रखती है आपने भी देखा होगा इधर उधर आपको शहर में जरूर कहीं न कहीं ऐसी मानसिक वे छिप्त महिलाएं या लड़कियां मिलेंगी जो किसी भी कीमत पर अपने बच्चे को अपने सीने से ही लगा कर रखती हैं कि कोई उससे मांग ले या उसे लेने की कोशिश करे वो बिलकुल बरदाश्ट नहीं करेंगे आपको ध्यान हो कि किसा गोई में शुरूवात में ही मैंने हजरत गंज कोतवाली परिसर के बाहर जो एक्सिडेंटल तमाम गाड़ियां खड़ी रहती हैं उसी में से एक एमबेस थी क्योंकि मेरी तमाम तैनाती के तर्मियान मैं उससे हमेशा रूब रू होता रहता था वो अपने नवजात को सीने से लगा कर रखती थी बहुत से वहां जो महिला कॉंस्टेबिस थी पुलिस वाले थे मजाल नहीं थी कभी कोई उसको छूब भी पाए कभी-कभी मजा के लिए वहां महिला कॉंस्टेबिस कहते हैं लाओं थोड़ी दिर खिला लें उसने कभी नहीं दिया वो हमेशा आपने सीने से लगा कर रखती थी और जब उसे ये अंदेशा होने लगा कि अब ये बड़ा हो रहा है ऐसा नहो किसी दिन ये या पैदल चलने लगा है भाग ज की नहीं कर पायेगा और जैसे ही वो बच्चे को दे देती थी ऐसे दमपति को उसी दिन वो कहीं न कहीं कुत्टे के बहुत छोटे बच्चे को अपने गोद में लिप्टा लेती थी और महीनों उसे अपने साथ रखती थी, साथ में सोती थी, साथ में खाना किलाती थी, लेकिन किसी की मजाल नहीं है कि उस बच्चे को, उस कुट्टे के बच्चे को कोई छू भी सके ऐसा उसने बार बार किया, उसकी बहुत ही दर्दनाक कहानी रही है, जब मैं उससे पहली बार पंचानवे में मिला था, जब मैं लखनव में पोस्ट हुआ था और अंतिम बार उससे जब मैं स्पिसिटी था, उस समय 2001-2002 में मिला था और उसके बाद उसके मरने की खबर मुझे लगी थी तो मैंने उस पर एक बहुत डीटेल एपिसोट किया था उसका नाम ही राज कुमारी है इसलिए मैं यह कह सकता हूँ कि वो महिला वो लड़की सरिता कुमारी वो मांसिक रूप से विक्षिप कता ही नहीं थी बिल्कुल नहीं थी जो दूसरा कारण जिसकी संभावना सबसे अधिक है वो यही है कि वो अपने इस पती और परिवार को छोड़ना चाहती थी कारण चाहे जो भी रहे हो बै कोई नो कोई तो कारण रहा होगा कि इतना छोटा बच्चा अपनी मा के पास बिल्कुल नहीं रहना चाहता था वो अपने बाप और अपने दादा दादी के साथ रहना चाहता था या रहता था तमाम प्रियास के बाद भी वो मा के साथ जाने को राजी नहीं होता था तो कुशनकुश तो ऐसा रहा होगा वो कारण क्या थे यह तो वही लोग जानेंगे लेकिन वो जादा लगा वो अपने दादा दादी और पिता से रहता था और वो शायद उसके दिमाग में ये था कि अगर ये मेरे साथ चलने को तयार हो जाए तो मैं पीहर जाकर फिर कभी वापस नहीं लोटूंगी नहीं रहने दोंगी और फिर उसने उसे बड़ी ही निर्ममता से मार दिया मा इतनी निर्मम हो सकती बड़ा रेर है वैसे ये बहुत रेर है कि मा इतनी निर्मम हो कि अपने छोटे बच्चे को चार साल के बच्चे को उसे जान से मार दे और शायद इसलिए जमाने से यह कहा गया है श्री देवस्टकम में जो लाइने हैं बहुत ही प्रसिद्ध लाइने हैं बहुत बार मैं कोट कर चुका हूँ कि कुपत्रो जाये तो कुछ दपी कुमाता न भवती यानि पुत्र तो कुपत्र हो सकता है लेकिन माता कभी कुमाता नहीं हो सकती जैसी आज हुई है आज यह कुमाता थी इसलिए मैं इसे रेर कहता हूँ बहुत कम देखने को ऐसा मिलता है बहुत जमाने से रिशियों मुनियों के जमाने से यह कहा जाता रहा है कि कभी मा जो रहे वो कुमाता नहीं होती पूत तो कपूत हो सकता है मा कुमात नहीं हो सकती आशा है आप मेरी इस बास से सहमत होंगे आज के लिए इतना ही बहुत धन्यवाद